वेल्डिंग प्रिपरेशन 2024 का फिफ्थ पेपर हम एनालिसिस करने जा रहे हैं, जिसके सारे क्वेश्चंस और उसके सारे डाउट्स हम क्लियर कर रहे हैं। चलिए फटाफट स्टार्ट कर लेते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन, जब समान धातु के दो भागों को असमान धातु की फिलर रोड के साथ जोड़ा जाता है तो उसे कौन सी वेल्डिंग कहते हैं, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी हेट्रोजीनियस। देखिए, जब भी हम वेल्डिंग करते हैं तो जोड़े जाने वाले पार्ट और हमारी फिलर रोड यदि समान होती है तो वह कहलाती है होमोजीनियस वेल्डिंग। लेकिन वेल्डिंग करते समय हमारे जोड़े जाने वाले पार्ट्स यानी कि हमारे जो बेस मेटल है वो दोनों तो सेम मेटल के हैं, लेकिन जो हम फिलर रोड यूज़ कर रहे हैं वो डिफरेंट मेटल की यानी कि असमान धातु की है, तो ऐसी कंडीशन में वो जो वेल्डिंग कहलाएगी वो हेट्रोजीनियस कहलाएगी। ठीक है, और इसका जो एग्जाम्पल मैं बता देता हूँ, जैसे हम ब्रेजिंग करते हैं तो ब्रेजिंग के अंदर क्या करते हैं, जो जोड़े जाने वाले पार्ट्स होते हैं उनको हम पीतल की फिलर रोड के द्वारा जोड़ते हैं। कास्ट आयरन का पार्ट्स हो, चाहे एमएस का पार्ट्स हो, चाहे वहाँ पे स्टेनलेस स्टील का पार्ट्स हो, कोई भी पार्ट्स हो, उनको ब्रेजिंग करते समय हमेशा पीतल की रोड से यानी कि स्पेल्टर, तांबा व जस्ता की जो स्पेल्टर बनी होती है उससे जोड़ते हैं, तो वह जो प्रोसेस कहलाएगा वो हेट्रोजीनस प्रोसेस कहलाता है। ठीक है, इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, गर्म जॉब को पकड़ने के लिए किसका उपयोग करते हैं, जिसमें हमारा राइट आंसर आएगा ऑप्शन डी टोंग, संडासी जिसको हम कह सकते हैं। आपको पता है, बहुत बार आपने देखा है, फिर भी आप ये क्वेश्चन गलत कर देते हैं। देखिए, वेल्डिंग करने के बाद में जॉब गर्म हो जाता है, उस गर्म जॉब को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने या उसको पकड़ने के लिए हम हमेशा टोंग यानी कि संडासी का उपयोग ही करते हैं। ये यहाँ पे कभी भी दस्ताने या कोई चिमटा ये नहीं आएगा। आप कोई रोटी नहीं सेक रहे हो जो चिमटे का उपयोग करेंगे। चिमटा होता है रोटी वगैरह सेकने के लिए, गर्म जॉब को पकड़ने के लिए हमेशा आप संडासी का उपयोग ही करेंगे। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, यदि स्टील में कार्बन की मात्रा घटती है तो स्टील की वेल्डेबिलिटी पर क्या प्रभाव पड़ता है। दिमाग में बैठा लेना, स्टील के अंदर कार्बन की मात्रा जितनी कम होगी या घट घटेगी तो स्टील की वेल्ड होने की क्षमता उतनी ही क्या होगी, बढ़ेगी। इसी को एक एग्जांपल से समझ लेते हैं कि हम जैसे कोई भी स्ट्रक्चर बनाते हैं उसके लिए सरिया, एंगल या स्ट्रिप यूज़ करते हैं, वो वो सब क्या रहते हैं, एमएस के रहते हैं, यानी कि लो कार्बन स्टील के होते हैं। और उनको काट के जब हम वेल्ड करते हैं तो आसानी से वेल्ड भी हो जाते हैं। वहीं अगर मीडियम कार्बन स्टील का जॉब हो या हाई कार्बन स्टील का जॉब हो, उसको हम वेल्ड करने जाएंगे तो वेल्ड होगा भी नहीं और हमारा जॉब है वो भी ख़राब हो जाएगा। तो बिल्कुल सीधा सा फंडा है, यानी कि स्टील के अंदर यदि कार्बन ज़्यादा है तो वेल्ड होने में कठिनाई आ रही है, वेल्ड हो नहीं पा रहा है, यानी कि स्टील की वेल्ड होने की क्षमता घट गई, वेल्डेबिलिटी घट गई। और वहीं स्टील के अंदर यदि कार्बन की संख्या कम है या कार्बन की मात्रा कम है तो वेल्ड होने में कठिनाई बिल्कुल नहीं आती है, आसानी से वेल्ड हम उसको कर पाते हैं। तो क्या हुआ, स्टील की जो वेल्ड होने की क्षमता है वह बढ़ गई, ठीक है, वेल्डेबिलिटी बढ़ गई। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, आर्क वेल्डिंग के दौरान फ्लक्स का उपयोग नहीं करेंगे तो क्या समस्या आएगी? तो इसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी, आर्क स्थिर नहीं रहेगी। ये क्वेश्चन भी बार बार बहुत सारे बच्चे गलत करते हैं। देखिए, आपको समझना होगा कि फ्लक्स के आखिर फंक्शन क्या क्या होते हैं। देखिए, जब हम वेल्डिंग करते हैं, वेल्डिंग के दौरान जो मेटल पिघलता है उसको प्रोटेक्ट करता है फ्लक्स। वेल्डिंग के दौरान आर्क स्थिर रहती है, यानी कि आर्क कंटिन्यू बनी रहती है, उसको मेंटेन करता है फ्लक्स। वेल्डिंग की जो बीड़ बनती है उसकी जो क्वालिटी है उसको सुधारता है फ्लक्स। तो इन दिए गए विकल्पों में से हमारा कौन सा विकल्प जो है मैच हो रहा है, तो इसमें आंसर है डी, आर्क स्थिर नहीं रहेगी। यानी कि अगर हम फ्लक्स का उपयोग नहीं करेंगे आर्क वेल्डिंग के दौरान तो हमारी जो आर्क है वो स्थिर नहीं रहेगी, ठीक है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, AMF का पूरा नाम क्या है, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। देखिए, जब किसी भी विद्युत तार के अंदर से विद्युत धारा प्रवाह की जाती है तो उस वायर के चारों तरफ एक चुंबकीय क्षेत्र बन जाता है, उसी को इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, जब दो अलग-अलग धातुओं को पिघलाकर एक दूसरे के साथ मिलाया जाता है तो उससे जो नई धातु बनती है उसे क्या कहते हैं? तो इसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी, अलॉय मेटल। याद रखना, जब दो अलग-अलग, दो डिफरेंट डिफरेंट मेटल को पिघला कर उनको मिक्स करके जब नई धातु उनसे बनती है तो उसे हमेशा मिश्र धातु यानी कि अलॉय मेटल कहते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे हम तांबा और जस्ता को मिलाते हैं तो उससे जो नई धातु बनती है वो कौन सी होती है? पीतल। बिल्कुल राइट, पीतल क्या है? एक मिश्र धातु है जो तांबा और जस्ता से मिलाकर बनाई जाती है। तो अब आप समझ गए होंगे कि पीतल क्या है, अलॉय मेटल है और ये कैसे बनती है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven, atomic hydrogen welding का तापमान कितना होता है? जब एटॉमिक हाइड्रोजन वेल्डिंग करते हैं तो उस समय जो तापमान क्रिएट होता है उस आर्क के अंदर वो होता है ऑप्शन बी 4000 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, MAG यानी कि मैग वेल्डिंग करते समय किस प्रकार का फ्लक्स उपयोग करते हैं? तो मेरे प्रिय छात्रों, जो मैग वेल्डिंग है ये mig welding का ही रूप है। जिस प्रकार से mig welding के अंदर पिघले हुए मेटल की सुरक्षा करने के लिए किसी फ्लक्स का नहीं, एक शील्डिंग गैस का उपयोग करते हैं, उसी प्रकार इसमें भी मैं यानी कि metal active gas, active gas के रूप में CO2 gas का उपयोग हम हमारे पिघले हुए वेल्ड पुल की सुरक्षा करने के लिए करते हैं। तो इस वेल्डिंग के अंदर किसी प्रकार का फ्लक्स हम उपयोग नहीं करते हैं। इसमें हमारे पिघले मेटल की सुरक्षा करने के लिए हम शील्डिंग गैस या एक्टिव गैस CO2 के रूप में उपयोग करते हैं। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, वेल्डिंग वर्कशॉप में किस प्रकार का अग्निशामक उपयोग किया जाता है? तो पहले भी मैंने ये क्वेश्चन समझा दिया था, अब दोबारा से फिर समझा रहा हूँ, बिल्कुल समझ लीजिए कि वेल्डिंग वर्कशॉप के अंदर आपके पास कोई दूसरा अग्निशामक यंत्र हो या ना हो कोई बात नहीं है, लेकिन वेल्डिंग वर्कशॉप के अंदर CO2 अग्निशामक यंत्र जरूर होना चाहिए। ये क्या है कि कॉमन अग्निशामक यंत्र है, सभी प्रकार की आग के ऊपर काबू करने के लिए इसको उपयोग किया जा सकता है। इसलिए वेल्डिंग वर्कशॉप में हमेशा CO2 अग्निशामक यंत्र प्राथमिक माना जाता है, ज़रूरी माना जाता है। ठीक है, इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, किसी जॉब को वेल्ड करने के तुरंत बाद यदि गर्म किया जाता है तो उस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? देखिए मेरे प्रिय छात्रों, इस क्वेश्चन के अंदर बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूजन हुई है, तो मैं बता देता हूँ, इसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी, पोस्ट हीटिंग। देखिए वेल्डिंग करने से पहले अगर जॉब को गर्म करते हैं तो वो कहलाता है प्री हीटिंग। क्या कहलाता है? Pre heating. और वेल्डिंग करने के बाद में अगर हम जॉब को गर्म करते हैं तो वो कहलाता है पोस्ट हीटिंग। बाद में करते हैं तो ऑटोमेटिक पोस्ट हीटिंग आ जाएगा, पोस्ट यानी बाद में। ठीक है, तो इसमें कंफ्यूज होने की कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप वेल्डिंग करने से पहले जॉब को गर्म करते हैं तो प्री हीटिंग हो जाएगा, और वेल्डिंग करने के बाद में अगर जॉब को गर्म किया जाता है तो वह हमेशा पोस्ट हीटिंग कहलाता है। ठीक है, तो हमने फिफ्थ पेपर का पूरा एनालिसिस कर लिया, यानी कि जो क्वेश्चन में आपको बहुत ज़्यादा डाउट थे, बहुत ज़्यादा परेशानी थी, वो हमने सॉल्व कर ली है। तो मिलते हैं एक और नए पेपर के साथ। नमस्कार।